Hello friends, welcome to Beautica Square. तो आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि आप अपनी स्किन को मेकअप करने से पहले प्रेप किस तरह से करें। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से किसी मकान को बनाने के लिए उसकी पहले नींव तैयार की जाती है ताकि वो मकान जो है कई सालों तक टिका रहे, उसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आपका फाउंडेशन और मेकअप जो है वो अच्छी तरह से ब्लेंड हो और आपके फेस पे अच्छा लगे और लंबे समय तक टिका रहे, तो आपको अपनी स्किन को प्रेप करना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो में आपके साथ यही शेयर करूंगी कि आप किस तरह से अपनी स्किन को बिल्कुल हाइड्रेट और स्मूथ कर सकते हैं और मेकअप के लिए रेडी कर सकते हैं। चलिए तो जान लेते हैं कि वो कौन से स्टेप्स हैं जिनसे हम अपनी स्किन को बहुत अच्छी तरह से प्रेप कर सकते हैं। आइए तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप जो है वो है फेस वॉश। तो सबसे पहले हम अपने फेस को करेंगे वॉश। तो फेस को वॉश करने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है लॉरियल पेरिस का hyaluronic acid hydrating gel cleanser. तो इस क्लेंज़र का जो फार्मूला है वो जेल बेस है, जो कि आपकी जो है आपके स्किन पे जो पोर्स होते हैं वहाँ पे डीपली जो है पेनिट्रेट करता है और आपकी स्किन को बिल्कुल स्मूथ करता है। आपकी स्किन पे किसी तरह की ड्राइनेस इससे फील नहीं होती है, जिससे कि आपकी स्किन जो है फ्रेश और यूथफुल दिखाई देती है। तो इसे मैंने अपने वेट हाथों से अपने फेस पे अप्लाई कर लिया है। इसे मैं थोड़ी देर जो है अपने फेस पे रब करूँगी और फिर नॉर्मल वाटर से वॉश कर लूँगी। तो फेस वॉश होने के बाद हम अपने स्किन पे अप्लाई करेंगे टोनर। तो यहाँ पे मैंने एल्प्स गुडनेस का ग्रीन टी का टोनर लिया है, तो इसे मैं अपने फेस पे स्प्रे कर लूँगी। तो इसे हम थोड़ी देर अपने स्किन पे अच्छे से पेनिट्रेट होने देंगे ताकि जो हमारे स्किन पे जितना भी ऑयल है और हमारे पोर्स जो ओपन है वो बिल्कुल मिनिमाइज़ हो जाए, ऑयल बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो टोनर में जो है एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि आपकी स्किन पे जो पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज़ करने में हेल्प करती है, आपकी स्किन को टेम्परेरी जो है वो टाइटन करता है स्किन को और आपकी स्किन को बिल्कुल स्मूथ रिफ्रेश बनाता है। तो टोनर अप्लाई करने के बाद अब हम अपने स्किन पे अप्लाई करेंगे सीरम। तो यहाँ पे मैंने लॉरियल पेरिस का हाइलुरोनिक एसिड सीरम यूज़ किया है, जिसमें कि 1.5% हाइलुरोनिक एसिड है। दो से तीन ड्रॉप इसकी मैं अपने स्किन पे अप्लाई कर लूँगी। सीरम आपकी स्किन पे जो ओपन पोर्स होते हैं उनमें डीपली पेनिट्रेट करता है, उनको मिनिमाइज़ करता है और आपके स्किन पे अगर ऑयल की प्रॉब्लम है तो वो ऑयल को भी कम करता है और आपकी स्किन को बिल्कुल स्मूथ बनाता है। और अगर आप इस सीरम को जो है डेली अपनी स्किन रूटीन में यूज़ करेंगे तो ये आपकी स्किन पे अगर फाइन लाइंस की प्रॉब्लम है, रिंकल्स की प्रॉब्लम है तो उसे भी ये बहुत हद तक ठीक करता है ये। तो सीरम हमने अप्लाई कर लिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें मैं अपने लिप्स को हाइड्रेट करूंगी। तो लिप्स को हाइड्रेट करने के लिए मैंने यहाँ पे लिप बाम यूज़ किया है, शुगर का लिप बाम है ये। तो लिप्स को हाइड्रेट करना भी बहुत ज़रूरी है। अगर जब आप लिपस्टिक लगाएंगे तो आपकी लिपस्टिक का जो कलर है वो बिल्कुल निखर के सामने आता है, इसलिए लिप्स को हाइड्रेट करना ज़रूरी है।
तो स्किन प्रेप करने के साथ अपने लिप्स को भी ज़रूर प्रेप करें। तो लिप बाम लगाने के बाद नेक्स्ट स्टेप जो है उसमें हम अपने स्किन पे लगाएंगे प्राइमर। तो यहाँ पे मैंने purple true jewel 24 carat gold primer use किया है। ये पर्पल का प्राइमर है, ये बहुत ही अच्छा प्राइमर है। इसे लगाने से जो है आपके ओपन पोर्स जो होते हैं वो काफ़ी हद तक ब्लर हो जाते हैं, आपके फेस पे मिनिमाइज़ हो जाते हैं और जिससे कि फाउंडेशन अच्छे से स्मूथली आपके स्किन पे अप्लाई होता है। और इससे जो होता है आपकी स्किन पे अगर ऑयल की प्रॉब्लम है तो ये उसे भी कंट्रोल करता है। तो इसे मैं अपने टी जोन एरिया पे अप्लाई करूँगी जहाँ पे मुझे ऑयल की ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो प्राइमर हमने अपने फेस पे लगा लिया है। तो इसके बाद अगर आपकी आंखों के नीचे काले घेरे हैं, डार्क सर्कल की अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे आई क्रीम लगा सकते हैं। मुझे ये प्रॉब्लम नहीं है डार्क सर्कल की, तो इसलिए इस स्टेप को मैं स्किप कर रही हूँ। तो इसके बाद हम अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करेंगे। तो मॉइस्चराइज़ करने के लिए यहाँ पे मैंने लॉरियल पेरिस का ही हाइलुरोनिक एसिड का मॉइस्चराइजिंग डे क्रीम यूज़ की है। तो फ्रेंड्स, हाइलुरोनिक एसिड के जो ये मैंने तीनों प्रोडक्ट्स इस वीडियो में यूज़ किए हैं, ये बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट हैं। इन्हें लिए हुए मुझे पंद्रह दिन हो चुके हैं। मैं पंद्रह दिन से इन्हें यूज़ कर रही हूँ। मैं जल्दी ही इनका रिव्यू आपके साथ शेयर करूँगी। तो इस मॉइस्चराइजिंग क्रीम को मैं अच्छे से अपनी स्किन पे अप्लाई कर लूँगी, अपने नेक पे भी अप्लाई कर लूँगी। और फिर इस स्टेप के बाद हम अपने स्किन को जो फेस को जो है वो थोड़ा पाँच मिनट का टाइम देंगे ताकि जो भी हमने प्रोडक्ट अपने स्किन पे लगाए हैं वो अच्छी तरह से स्किन हमारी एब्जॉर्व कर ले। फिर उसके बाद हम लास्ट स्टेप करेंगे जिसमें कि मैं लगाऊंगी सनस्क्रीन। तो यहाँ पे मैंने यूज़ की है मामा अर्थ की अल्ट्रा लाइट इंडियन सनस्क्रीन, जो कि कैरेट सीड और टर्मिक से बनी हुई है। इसमें एस पी एफ फिफ्टी है और P A plus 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 है। ये जो है पैराबिन और सिलिकॉन फ्री है, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है और ऑल skin types के लिए है ये। तो सनस्क्रीन जो है वो हमें यूवी रेज से प्रोटेक्ट करती है और ये सनस्क्रीन हमें उसके साथ साथ अपने स्किन को जो है, हमारी स्किन को हाइड्रेट भी बहुत अच्छी तरह से रखती है। तो इसे मैं अपने पूरे स्किन पे और नेक पे अप्लाई कर लूँगी अच्छी तरह से। तो अब हमने सनस्क्रीन को अच्छी तरह से अपने फेस पे अप्लाई कर लिया है। तो मेरा स्किन जो है बिल्कुल मुझे सॉफ्ट सी यहाँ पे फील हो रही है, बहुत सॉफ्ट हो चुकी है मेरी स्किन, हाइड्रेट मुझे लग रही है, फ्रेश सी लग रही है। तो इस तरह से ये कुछ स्टेप्स हैं जो आपको मेकअप अप्लाई करने से पहले ज़रूर करने चाहिए ताकि आपकी स्किन बिल्कुल परफेक्ट हो जाए मेकअप के लिए। तो साथ में मैं आपको मेकअप करके भी दिखा देती हूँ, फाउंडेशन अप्लाई करके दिखा देती हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए कि जो हमने प्रेप के लिए स्टेप्स यूज़ किए हैं उनका हमारी स्किन पर क्या असर पड़ा है और फाउंडेशन हमारी स्किन पे किस तरह से अप्लाई हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले अपने Skin पे कंसीलर अप्लाई किया है। तो यहाँ पे मैंने लिया है फ्लोरमर का कंसीलर है ये। इसे मैं अपने अंडर आइज़ के एरिया पे लगाऊंगी, अपने नोज़ पे लगाऊंगी, फोरहेड पे लगा लूँगी और अपने लिप्स के अराउंड लगा लूँगी। तो यहाँ पे जो मैंने ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ किया है, मैंने बिल्कुल वेट ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ किया है। वेट का मतलब ये नहीं कि इसमें पानी भरा हुआ है, मैंने इसे पानी से अच्छी तरह से निचोड़ के यूज़ कर रही हूँ मैं इसे। तो अब मैं इसे ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छी तरह से ब्लेंड करूंगी। तो आप देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी तरह से ब्लेंड होगा, जिससे कि आपको पता लगेगा कि हमारी Skin जो है कितनी अच्छी तरह से प्रेप हो गई है।
तो
देखिए कितनी अच्छी तरह से ये ब्लेंड हो रहा है। फिर इसके बाद मैं अपने फेस पे फाउंडेशन अप्लाई करके भी दिखाऊंगी आपको। तो कंसीलर को मैंने अच्छी तरह से अपने Skin पे ब्लेंड कर लिया है। तो इसके बाद जो मैं अपने फेस पे फाउंडेशन अप्लाई करूँगी, तो यहाँ पे मैंने फ्लोरमर का ही फाउंडेशन यूज़ किया है। ये लाइट वेट फाउंडेशन है, ये आपको हाई कवरेज नहीं देता है, बिल्कुल लाइट कवरेज देता है। तो इसकी मैं थोड़ी सी क्वांटिटी अपने हाथों पे ले लूँगी और इसे डॉट डॉट करके अपने पूरे फेस और नेक पे अच्छी तरह से अप्लाई करूँगी और उसके बाद वेट ब्यूटी ब्लेंडर से मैं इसे अच्छी तरह से ब्लेंड करूँगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से मेरी Skin पे ब्लेंड हो रहा है। इसका मतलब है हमारी Skin जो है बहुत अच्छी तरह से प्रेप हो चुकी है, बहुत अच्छी तरह से ये मेकअप के लिए तैयार हो चुकी है, इसलिए जो है हमारा फाउंडेशन बिल्कुल अच्छी तरह से ब्लेंड हो पा रहा है। तो इसे मैं अच्छी तरह से अपने नेक पे भी अप्लाई कर लूँगी। तो फाउंडेशन मेरे फेस पे अप्लाई हो चुका है। तो फाउंडेशन अप्लाई करने के बाद मैंने मेकअप भी किया है। तो चलिए मैं आपको अपना मेकअप भी दिखा देती हूँ कि किस तरह से मेरा मेकअप तैयार हुआ है। तो मेकअप करने के बाद ये है मेरी फाइनल लुक जो आप देख सकते हैं। तो Skin को प्रेप करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका मेकअप कितना अच्छा आपके फेस पे लगता है। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आप जो मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम से मिलती रहे।
तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।